अगर आप इस चैनल पर पहली बढ़ा है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बिल आइक और मटन दबार ना वुलिए यहां पर आपको इसी तरह की लेटेस्ट नोटिफिकरन जो की सिक्षा से जुड़ी हुए चैनल पर मिलती रहेगी आज की स्नुज में हम लोग देखने वाले हैं कि चैनल में जितने भी यूनिवर्सिटी है जैसे की पर्सु है दुर्ग यूनिवर्सिटी है बस्तर यूनिव से पिछले दिन मैंने वीडियो में बताया था कि जो सेमस्टर एक्जाम है आफलाइन होने वाली थी अब वह इस्थगित कर दी गई है अब उसके लिए नए सीरे से यहां पर नया जो है टाइम टेबल आएगा उसके हिसाब से एक्जाम होंगे पहले 25 जनवरी से स्टार्ट होने वाले से सेमस्टर एजर्ण आफलाइन मोड में अब जो है वो आउनलाइन मोड में होंगे लेकिन नया डेट अभी आने का है तो यहां पर जो डेट आने की बात है तो इसी सब्था यहां पर बैठक हो सकती है परिछा यह जो अधिकारी है उन लोगों की यहां पर और इसी हपते निरनाय आ सकता है डेट आ सकती है नया टाइम टेबल ही कपसे एक्जाम यह होने वाला आप यह आफ लाइन जो मोड में होने वाला था वो तो अब कोरोना के वज़े से पूरी तरह से अभी आउनलाइन ब्लैंडेड मोड में होगा और उसके साथ साथ जो है चौथ ग्रैजुएट की फर्स्ट और थर्ड सेमिस्टर के एक्जाम यहाँ पर ऑनलाइन मोड पर होगी उसके लिए अभी नया डेट आने का है एक इसी सब्ते मीटिंग के बाद यह डेट आ सकती है उसके बाद यहाँ पर हम लोग देखते है तो दुर्ग यूनिवर्सिटी में भी यहाँ पर जो है ऑनलाइन मोड पर एक्जाम होंगे घर से आपको लिग कर यहाँ पर एक्जाम देना होगा यहाँ पर 20 जनवरी से यहाँ पर जो है दुर्ग उनिवर्सिटी के जो पूर्टल है वहाँ पर क्वेश्चन पेपर आ जाएंगे आपको घर से लिग कर यह प स्टार्ट हो जाएगी उसके बाद अगली खबर यहां पर जो है हम देखते हैं तो बिलासपूर यूनिवर्सिटी और सहिदनंद कुमार पटल यूनिवर्सिटी की बात करते हैं तो यहां पर सेकंड सेमिस्टर के छात्रों की परिक्षा है आउनलाइन या ब्लैंडड मोट से होगी अब दोनों में जो है ऐसे अटल यूनिवर्सिटी और सहिदनंद कुमार पटल यूनिवर्सिटी में अभी तक जो रेगुलर प्राइवेट और समिस्टर के दो लाग तीस हजार चातर परिक्षा फाम भरे हैं इन में से पंद्रह हजार स्टुडेंट प्रतम वा त्रितिय समिस्टर के है जिनकी परिक्षा यहां पर आउनलाइन मोट पे होगी इसके लिए यूनिवर्सिटी को कार्य पर इसास से अनुमोधन लेना है वही वार्सिक पद्धति के नियमित प्राइवेट और दूसरे चौथे और पाचवे सेमिस्टर के दो लाग पंद्रह हजार स्टुडेंट के संबंद में अभी भी कोई निरने नहीं आया है तो यहां पर फर्स्ट और थर्ड सेमिस्टर के यहां पर जो पीजी वाले है उनका ही एक्जाम यहां पर आउनलाइन मोट पे होगा रेगलर वालों का और य इसके बारे में फैसला आएगा तो उसका अब्डेट आपको इस चैनल पर मिलेगा उसके बाद देखते हैं राइगार से तो सभी नंद कुमार पटली सुद्याले ने पहले कालेज के इंटर इंटरनल और प्राक्टिकल एक्जाम आफ्लाइन कराने को कहा था जिसे उस अब इस पहले के पालेज के पुर्स्ट और थर्ड सेमिस्टर की परिक्षा और परिक्षा होगी उसके बाद यहां पर देखते हैं जग्दल पूर से बस्तर यूनिवर्सिटी के बारे में इस्टूडट जो है 17 जनवरी पहले के 31 जनवरी तक आउनलाइन परिक्षा फाम भर सकते इसके बाद तीन फरवरी से कॉलेज उनिवर्सिटी से संबंदीत काम निप्टाएंगे और फिर छात्रों के प्रविस पत्रव बनाने काम शुरू होगा इस बार परिक्षा फाम भरवाने में बस्तर में दिसंबर तक परिक्षा ही चलती रही इधर अधिराजय सरकार ने सिर्फ सेमस्टर परिक्षाओं को आउनलाइन मोड से करवाने के निर्देश दिये हैं ऐसे में जिन कप्षाओं के से पढ़ाई हो रहे हैं वहीं परिक्षा ऑनलाइन होगी अभी वीजू में पोस्ट टाइम पर ही डिपेंड करेगा कि जिस टाइम ये यूजी वाली के एक्जाम करीब आएंगे उस टाइम की परिस्तिती क्या रहती है अगर ऐसी परिस्तिती रही तो वह भी आउनलाइन मोट पर होगी उसके बाद यहां पर अगली ख़बर देखते हैं तो प्रदेश में बे एडमिशन के लिए लास्ट अरेट 21 फरवरी रखी गई है इसके बाद 25-28 फरवरी तक मापफ प्राउंट चलेगा मापफ प्राउंट से चैनी चात्रों को दो मार्चे तक एडमिशन लेना होगा और इस बार जो है दस्वी बार्वी की बोट परिक्षा में दिव्यांग व कोरने के कारण लिखनी में सक्चमना हो उन्हें लेखा कि सविदा भी दी जाती है परीक्षा के अंतर द्वारा इस्क्राइब रीडर प्रदान किया जाता है तो उसकी योग्यता के उनुतम योग्यता मान दंड से अधिक नहीं होती यदि विद्यारती को स्क्राइब राइडर की अनुमत दी जाती है तुसकी योग्यता उम्मिदवार की योग्यता से एक अक्षा नीचे रहती है तो इस बार जो है और इसके साथ साथ जो दुरुष्टी बाधित और मांसिक प्रूप से दिव्यांग विद्यारते को निर्धारी समय से डेड़ घंटे का अतिरिक्त समय दिया जाएगा तो यह सब स्विधाई इस बार मिलने वाली है तो यह था दोस्तों आज की डेट में छतित गड़की सिक्षा से जुड़ ही तमाम खवर यह खवर आपको कैसी करने वाद मिलते एक नए निउस के साथ एक नए वीडियो में